Hello friends, welcome to our YouTube channel Kaunainclasses. तो जैसा कि आप लोग को पता है कि हम लोग जो है privatisation के बारे में जो बात बात आ रही है, हम लोग ऑथेंटिक सोर्स से कवर करते हुए चल रहे हैं। देखिए अब जैसे ये बात हम आपको काफ़ी पहले शेयर कर चुके थे, आज जो देखिएगा आज काफ़ी सारी नई बातें हैं आपको इस न्यूज़ में। और ये देखिएगा जो हम आपको ऑथेंटिक सोर्स से जो चीज़ सारी चीज़ कवर करा रहे हैं वो सारी चीज़ अब इम्प्लीमेंट होना स्टार्ट हो गई है। तो इसी वजह से हम बोलते हैं कोई भी सोर्स देखिए तो ऑथेंटिक सोर्स से देखिए। मेरे चैनल पे कोई भी वीडियो बनता है आपको ऑथेंटिक सोर्स से रहता है, कोई अच्छा पेपर रहा, कोई अच्छी न्यूज़ आई, कोई ऐसी जगह से ट्रस्टवर्दी जगह से न्यूज़ आई तो ही शेयर होती है इस यूट्यूब चैनल पर। तो अगर चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा। हम लोग ये जो आज पूरा न्यूज़ कवर करेंगे इसमें आप लोग देखिए काफ़ी सारी बात कही गई है, एक पूरा डिटेल आर्टिकल है ये, तो हम लोग आज इसको पूरा कवर करेंगे। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को आप SUBSCRIBE कर लीजिएगा। SUBSCRIBE करने के बाद बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। जैसे ही आप हमारे चैनल पर जाइएगा तो ये सारी कुछ ये व्यूज़ है, कुछ वीडियोज़ हैं, आप उसको देखिए। ये जो है आरबीआई मॉनेटरी पॉलिसी देख लीजिएगा तो आपको सारी मॉनेटरी पॉलिसी की चीज़ क्लियर हो जाएगी। उसके अलावा प्लेलिस्ट पे आप जा करके यहाँ पे कट ऑफ एग्जामिनेशंस देख सकते हैं, privatisation की latest news देख सकते हैं, ठीक है, ओके। तो चलिए अब हम लोग आते हैं अपने आज के न्यूज़ की तरफ, आर्टिकल की तरफ। यहाँ पे आपके सामने सारी प्लेलिस्ट है, आप जो प्लेलिस्ट चाहें वहाँ से आप देख सकते हैं। रीजनिंग के मेंस क्वेश्चंस भी हैं, आपको ऑफिशियल कट ऑफ्स वगैरह सारी चीज़ें हैं। ओके, तो चलिए बिना देर करते हुए अब हम लोग आते हैं अपने आज के आर्टिकल पर। देखिए तो सबसे पहले तो ये कही गई है कि privatisation के बारे में कि as many 14 private banks were nationalised in 1970 by Indira Gandhi government followed by another 6 in 1980। तो सबसे पहले तो यहाँ पे नेशनलाइजेशन की बात कही गई है। नेशनलाइजेशन की बात की अगर हम करें तो यहाँ अगर आप आएगा इस प्लेलिस्ट में तो इस प्लेलिस्ट में आपको नेशनलाइजेशन ऑफ बैंक करके ये टॉपिक दिख रहा है। आप इस टॉपिक को कवर कर लीजिएगा, आपका सारी चीज़ें कवर हो जाएगी। नेशनलाइजेशन लेके आपको इंटरव्यू में कितना बोलना है, कहाँ से आप बोल करके इतना बोल के भी आप काम चला सकते हैं, फंसिएगा नहीं इंटरव्यू में। तो ये सारी प्लेलिस्ट है, आप चाहें तो देख सकते हैं। तो अब मेन हमारा न्यूज़ यहाँ से स्टार्ट होता है। The government The government has started interministerial consultation to draft the legislative changes required for privatization of public sector banks. तो psb के privatisation के लिए जो आपको चेंजेस चाहिए, लेजिस्लेटिव चेंजेस जो चाहिए, जो कानूनी बदलाव जो चाहिए, उसके लिए गवर्नर ने इंटर मिनिस्ट्रियल कंसल्टेशन स्टार्ट कर दिया है, ठीक है। The plan according to official source is to opt for amending the relevant laws in one go so that the process of psb privatization is not hindered by legal hurdles. तो प्लान ये है कि सारी जो सारी चीज़ें हैं उनको वन गो ही में अमेंड कर दिया जाए, ताकि जो लीगल जो privatisation का जो ये है प्रोसेस है वो काफ़ी स्मूथली हो जाए, कहीं लीगल लीगल कोई हर्डल्स उसको नहीं फेस करना पड़े। तो हमारा गवर्नमेंट का ये प्लान है कि सारी प्रोसेस को हम लोग स्मूथली कर लें। हमने आज इसमें देखिए कि आज नाम भी आया है बैंक्स वगैरह की कौन सी ज़्यादा चांसेस होने का, ठीक है। Deliberations are taking place within the government on whether to repeal Banking Companies Acquisition and Transfer Undertaking Act 1970 and 1980 Nationalization Act. तो ये काफ़ी बड़ा न्यूज़ है कि जो आपको, अ, चल रहा है, चर्चा चल रहा है कि ये जो बैंकिंग कंपनीज एक्ट है और नेशनलाइजेशन एक्ट है 1970 और 1980 का, इसको रिपेल कर दिया जाए, इसको कैंसिल कर दिया जाए। The voting right cap of 10% for a non government share holder irrespective of its share holding is among the key constant identified. जो हमारा वोटिंग राइट होता है वो दस ही परसेंट रहेगा नॉन गवर्नमेंट शेयर होल्डर्स के लिए, इररेस्पेक्ट चाहे कि वो जितना ज़्यादा भी शेयर होल्डिंग आप खरीद इसके पास रहे, ठीक है, तो उसमें दस ही परसेंट रहता है उसको वोटिंग का। तो ये जो है की कांस्टेंट काम कर रहा है कि ये इसको एक चेंज करने पे काफ़ी ज़्यादा तवज्जो दे रही है गवर्नमेंट। अगर हम आगे चले तो द स्टिपुलेटेड, इसके अलावा एक और चीज़ है, the stipulation of banking regulation act 1949 that no share holder of the banking company PSB और private sector bank can exercise can exercise voting right more than 26%। तो वोटिंग राइट जो है 26% से ज़्यादा नहीं है, इसके बारे में भी एक चल रहा है, ठीक है, जो हमारा बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 में है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो ब-, गवर्नमेंट चाह रही है कि इन सारी चीज़ों को हम एक ही बार में अमेंड कर दें। आपको पढ़ना है एक बार तो अच्छे से पढ़ भी सकते हैं, मैंने पूरी स्क्रीन क्लियर कर दी है, ठीक है। अब आगे चलते हैं, ठीक है। अच्छा, इन दोनों में आप देखिएगा, अच्छा चलिए आगे आप पढ़ ही लिया होगा, हम लोग आगे चलते हैं। In the budget F Y twenty two financial year twenty two speech, ये तो हमारा पूरा नहीं बात है कि निर्मला सीतारमन जी ने अनाउंस किया था privatisation करेंगी टू पी एस बी बैंक का, एक जनरल इंश्योरेंस कंपनीज का in the current fiscal year, ठीक है। The, the seen as part of the larger process of privatization more PSBs. While the Niti Aayog has reportedly identified a few PSB candidate for privatization, the RBI and the government are in talk on the privatization of the two banks in the current year. तो इसी साल दो बैंक को प्राइवेटाइज करने के टॉक में है आरबीआई और गवर्नमेंट, ठीक है। According to the sources, according to the sources, before repealing the banking nationalization laws, a procedure has to be developed for transition of PSB from under these act of companies is act, ठीक है, from under these act to the companies act. मतलब क्या हो रहा है कि ये गवर्नमेंट का ये कहना है कि जो ये सारे लॉस को हम रिपेल करेंगे उससे पहले एक प्रोसीजर किया जाए कि ताकि ये जो psb जो सारे इस सारे एक्ट्स में है उससे इन सारे एक्ट से हटके वो कंपनीज एक्ट में आ जाए। The precedents of और दिस आर बीइंग स्टडीड, जो सारे हमारे प्रेसिडेंट्स हैं इस चीज़ के लिए वो सब स्टडी किए जा रहे हैं, ठीक है, ओके।
चलिए हम यहाँ पे कलर पेन का सेम हो जा रहा है, हम दूसरा कलर ले लेते हैं। ओके, हम लोग कहाँ तक, यहाँ तक हम लोग इस आर्टिकल को पढ़ चुके हैं। Other companies have shifted from other acts to Companies Act but no nationalise have been has seen such transition here. तो दूसरी कंपनी जो है वो, अ, ट्रांसफ़र की है, लेकिन कोई nationalise, no nationalised has seen such transition, कोई भी नेशनलाइज ने आज तक ऐसे ट्रांजिशन नहीं देखा है। There were 5 6 bank including Axis bank, ICICI bank, IDBI bank which were government owned at some point in time but were not nationalise bank, hence privatisation was rather smooth. तो ये जो आई सी एक्सिस बैंक हुए, आईसीआईसीआई बैंक हुए, आईडीबीआई बैंक, ये जो गवर्नमेंट ओन थे एक टाइम में, लेकिन नेशनलाइज नहीं थे, तो इनका जो privatisation हुआ वो काफ़ी स्मूथ था। तो गवर्नमेंट का इस बार भी यही फोकस है कि अभी हम जो privatisation का प्रोसेस कर रहे हैं वो काफ़ी स्मूथ रहे। After the consultations and seeking legal opinions, the legislative actions with regard to nationalisation act and banking regulation act are expected in the monsoon session of the parliament. तो monsoon session of the parliament में ये सारी चीज़ों को हमारे गवर्नमेंट जो है इंप्लीमेंट करना चाह रही है। As many 14 par-, uh, private banks were nationalised in 1970 by the Indira Gandhi movement, followed by another 6 bank in 1980. The Narendra uh, Modi government is trying to unshackle the whole of public sector by encouraging the private players to acquire government asset. तो गवर्नमेंट क्या कर रही है, नरेंद्र मोदी जी की जो गवर्नमेंट है वो जो है अनशैकल करना चाह रही है, जो होल्ड है प्राइवेट सेक्टर, अ, सेक्टर में, पब्लिक सेक्टर में जो, अ, गवर्नमेंट का जो होल्ड है उसको अनशैकल करना चाह रही है, ठीक है, उसको खोलना चाह रही है, उसको आपको प्राइवेट प्लेयर्स को इंकरेज करना चाह रही है। Recently it repeal the law governing BPCL to pave the way for privatisation. तो बीपीसीएल में भी काफ़ी सारे लॉ चेंजेस हुए हैं ताकि वो privatisation ईजिली हो सके वहाँ से, वहाँ का, ठीक है। उसके बारे में भी प्रोटेस्ट चल ही रहा है एम्प्लॉयज़ का। ऑलरेडी द इंडिया गवर्नमेंट, अब यहाँ से एक ये चीज़ है कि already the India government undertaken a series of consolidation exercise in the public sector banking space. As a result the number of state runs bank has come down from 27 in 2017 to 12 now. तो 12 अब कौन से बैंक है, 12 अभी कौन से सारे बैंक है, ये सारी बातें हम यहाँ पे आपको पढ़ा चुके हैं। इस वाले लिस्ट में जाइएगा, यहाँ व्हाट इज बैंक से जो हमने स्टार्ट किया है, यहाँ पे मैंने आपको स्टार्ट किया है, यहाँ पे हम पढ़ाया है आपको कि कौन से बैंक है, कौन से बैंक का क्या टैग है और क्या सारी चीज़ें हैं, ठीक है। याद रखिएगा कि अब 12 ही बैंक है। इंटरव्यू में स्टूडेंट से पूछा गया था कि अब कितने बैंक हैं, तो इतना तो आपको पता ही रहना चाहिए कि अब कितने आपके हैं bank. The idea is to create few strong banks to support the rising credit appetite of the economy, to to reverse a slide in economic growth and cut cost through a greater synergy, ठीक है। तो आप जो आइडिया है ना कि गवर्नमेंट का ये फोकस है कि इंस्टेड ऑफ छोटे-छोटे सारे बहुत सारे बैंक के जगह पर एक हम बड़ा बैंक रखें, दो तीन बड़ा बैंक रखें जो कि हमारा इकोनॉमी एपेटाइट है उसको ये सारे क्रेडिट कर सकें, ठीक है, सारी इकोनॉमिक एपेटाइट को हम लोग सेटिस्फाई कर सकें, ग्रोथ को हम लोग सेटिस्फाई करके क-, जो हमारा कॉस्ट है वो हमारा कट हो सके। कॉस्ट कैसे कट होगा, जैसे अब मान लीजिए कि एक जगह है, यहाँ पे एक बैंक है, ए, मान लीजिए पीएनबी का बैंक है और एक अच्छा चलिए मर्जर हुआ ना कैनरा और सिंडिकेट का। चलो यहाँ पे सिंडिकेट बैंक था और यहाँ पे कैनरा बैंक था, ठीक है, ये एक ही इलाका में। तो क्या हुआ कि इन दोनों का मर्जर हो गया। तब क्या हुआ कि यहाँ पे दो ब्रांच तो एक ही का नहीं ना होगा, यहाँ पे एक ही ब्रांच खोल दिया गया कैनरा बैंक का, ठीक है। सिंडिकेट मर्ज किया गया था कैनरा बैंक में, तो कैनरा बैंक का एक ही ब्रांच वहाँ पे खोल दिया गया इलाके में। हमारा बिजनेस भी वहाँ बढ़ गया, दोनों बैंक का मिलाकर के एक ही जगह बिजनेस आ गया और हमारा वहाँ पे स्टाफ की भी कमी हो गई, स्टाफ जो था वो वहाँ से उठ करके दूसरी जगह चला गया। तो गवर्नमेंट का एक तरीके से यही मतलब ये है कि हम कॉस्ट कटिंग भी कर सकें, ठीक है, कॉस्ट कटिंग भी होगा। Okay, according to the new strategic sector, the government will eventually retain a maximum of 4 state-run banks by privatizing or merging others. तो हमारे गवर्नमेंट का ये एजेंडा है कि हम 4 स्टेट रन बैंक रखें, 4 सिर्फ रखें, बाकी सबको प्राइवेटाइज कर दिया जाए। तो अभी 12 है, तो ये प्रोसेस काफ़ी लंबा चलने वाला है, ठीक है। NITI Aayog has asked the government to retain control over the country's top 4 state run lenders. तो नीति आयोग ने किसको ऊपर कंट्रोल करने को कहा है? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को कहा है, स्टेट, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को कहा है, पंजाब नेशनल बैंक को कहा है, बैंक ऑफ बड़ौदा का है, कैनरा बैंक को कहा है। Even as it is recommended that 3 small P S Bs, Punjab Sind Bank, Bank of Maharashtra and UCO Bank to be privatise. तो इन सा-, चारों बैंक को उन्होंने कहा है कि रिटेन कीजिए और इन सारे बैंक को प्राइवेटाइज कर दीजिए। अभी नीति आयोग का रिकमेंडेशन है, ठीक है, ऑन प्रायोरिटी बेसिस पे, ठीक है, प्रायोरिटी बेसिस पे ये कहा गया है। As for the remaining 5 PSB, Bank of India, Union Bank, Indian Overseas Bank, Central Bank, Indian Bank, the government may either amalgamate them with 4 larger one it chooses to retain or trim its stake in them over a stipulated time frame to 26%. तो गवर्नमेंट इन बाकी सब बैंक में क्या कर सकती है कि इनको एमएलगेट कर सकती है, जो बाकी 4 बैंक जो अभी हम नाम लिया उन सारों, उन सारे बैंक में ये आपको ये, ये इनका एमएलगेट कर सकती है, या फिर उसको स्टेक्स को अपने कम कर करके वहाँ से 26% तक कर सकती है before exiting fully, fully exit करने से पहले। क्योंकि गवर्नमेंट का क्या मूड है, गवर्नमेंट का मूड है कि 4 सिर्फ हम, अ, बैंक रखेंगे अपने पास, according to an earlier NITI Aayog proposals. तो अगर आप, अ, हमारे चैनल को फॉलो करते आ रहे हैं तो इन सारी बातों से आप अवगत होंगे, ठीक है। तो ये हमारी आज की लास्ट नहीं, between fifteen financial 15 and 20 the central has infused as much as 3.2 lakh crore to shore up the capital base of the bad loan saddled PSB. Still their market capitalization has eroded steadily and substantially in recent year even before COVID-19 pandemic hit them. तो ये इतना लाख करोड़ यहाँ पे गवर्नमेंट ने इन्फ्यूज किया है। लेकिन एक जो बात आ जाती है, अच्छा आपका क्या राय है privatisation और privatisation के खिलाफ, आप किस चीज़ के साथ हैं? आप privatisation के साथ हैं या फिर privatisation के अगेंस्ट हैं? अगर साथ है तो अपना पॉइंट बताइए कि किस लिए आप साथ हैं, और अगर अगेंस्ट है तो आप अपना पॉइंट बताइए क्या, आ, क्यों अगेंस्ट है। Privatisation इज गुड और बैड, अगर आपको ये टॉपिक आ जाती है privatisation और private, public sector bank is good और बैड, अगर आपको आ जाता है लिखने के लिए तो आप उसमें क्या पॉइंट दीजिएगा। तो आप जिस भी पॉइंट में हैं आप नीचे कमेंट सेक्शन में, ए, 5 पॉइंट या फिर, हाँ चलिए 5 पॉइंट या फिर 3 पॉइंट जितना आप लिख सकें, 3 से लेकर के 5 पॉइंट आप बताइए कि privatisation क्यों होना चाहिए और privatisation क्यों नहीं होना चाहिए, ठीक है। दोनों एस्पेक्ट से सोच करके देखिए, अगर कुछ आता है दिमाग में तो नीचे कमेंट बॉक्स, कमेंट बॉक्स पे लिख दीजिएगा, ठीक है। तो अगर चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, और ये हमारी मेंस की प्लेलिस्ट वगैरह जो है ये सारी तुम चाहो तो देख सकते हो, काफ़ी तो आप लोगों को इसे आपको बेनिफिट होगा। और अभी मैराथन क्लासेस भी हम लाएंगे, सोच रहे हैं कि और रीजनिंग का आपको मैराथन क्लास दिए जाए। आप नीचे कमेंट कीजिएगा कि आपको दस-दस मिनट के वीडियोस चाहिए या फिर घंटे घंटे एक एक घंटे के जो वीडियोस रहते हैं वो चाहिए, ठीक है। तो जैसा आपको चाहिए वहाँ आप कमेंट कर सकते हैं। और जो बोला कि आप सोचिएगा कि बेनिफिट के साथ है, अगेंस्ट क्या है, अच्छाई क्या होगा privatisation हो जाएगा तो, और बुराई क्या होगा privatisation हो जाएगा। जैसे अच्छाई हो जाएगा तो आप, जैसे एक पॉइंट हम बोलते हैं, देखो जैसे privatisation, प्राइवेट बैंक्स होते हैं ना, तो वहाँ कस्टमर को आपको, कस्टमर को आपको काफ़ी अच्छी सर्विसेज मिलती हैं, काफ़ी जो नई टेक्नोलॉजीज़ होती हैं, सारी चीज़ कस्टमर के जल्दी में हो जाती हैं प्राइवेट बैंक में। और आपको सरकारी बैंक्स जो होते हैं उसमें थोड़ा आपको कस्टमर्स को आपको अच्छे से डील भी नहीं किया जाता है, जो कि फैक्ट है, जो कि फैक्ट है। आपको वहाँ पे, ए, कस्टमर के सेटिस्फैक्शन, जो कस्टमर सेटिस्फैक्शन होता है ना, वो प्राइवेट बैंक में काफ़ी अच्छे से उसका ख्याल रखा जाता है कि क-, कस्टमर हमारे यहाँ आया है तो उसको हम अच्छी सर्विस प्रोवाइड करें और एक सेटिस्फाई होकर के जाए वहाँ से, ठीक है। एक पॉइंट तो ये हो गया आपको। अगर आप अब और सोचिए आपकी privatisation के क्या फ़ायदे हो सकते हैं और privatisation के क्या नुकसान हैं, ठीक है। हम लोग फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। All the best guys for your upcoming examinations. हम लोग फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।